हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Stock Bull Crypto King channel में। दोस्तों आज मैं आपके लिए एक नया आईपीओ लेके आया हूं जो कि दोस्तों कैंपस कंपनी का आने वाला है। दोस्तों जूते बनाने वाली कंपनी का हमको आईपीओ देखने को मिल सकता है। दोस्तों इस आईपीओ की पूरी डिटेल्स आ चुकी है, आज हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करेंगे। साथ ही दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। दोस्तों कैंपस एक्टिविटी आईपीओ आने वाला है जो कि जूते बनाने वाली कंपनी है। दोस्तों इस आईपीओ को जो प्राइस बैंड रहने वाला है वो दो सौ अठहत्तर से दो सौ बानवे रुपये प्रति शेयर के हिसाब से रहेगा। यह आईपीओ अगले सप्ताह 26 अप्रैल यानी मंगलवार को लॉन्च होगा और 28 अप्रैल तक इसे सब्सक्राइब किया जाएगा। कंपनी का आईपीओ के जरिए 1400 करोड़ रुपए जुटाने की योजना है। एंकर निवेशक की बिडिंग के लिए 25 जनवरी को खुलेगा। दोस्तों ये इशू पूरी तरीके से ऑफर फॉर सेल होने वाला है। अब दोस्तों बात करें कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की और कैसे कैसे कितने शेयर्स की बिक्री की जाएगी। तो दोस्तों स्पोर्ट्स और एथलेटिक फुटवियर कंपनी के पब्लिक इशू में इसके मौजूदा शेयर धारकों और प्रमोटर्स द्वारा चार पॉइंट उन्यासी करोड़ शेयर्स की बिक्री की जाएगी। अभी कंपनी में प्रमोटर्स की हिस्सेदारी करीब अठहत्तर पॉइंट इक्कीस परसेंट की है, जबकि टीपीजी ग्रोथ के पास सत्रह पॉइंट उन्नीस परसेंट की हिस्सेदारी है और दोस्तों क्यूआरजी इंटरप्राइजेज के पास तीन पॉइंट छियासी परसेंट की हिस्सेदारी हो जाती है, जो कि टोटल मिलाकर करीब सौ परसेंट की हिस्सेदारी हो जाती है। ऑफर फॉर सेल के जरिए दोस्तों हरे कृष्ण अग्रवाल के 80 लाख शेयर और निखिल अग्रवाल के 45 लाख शेयर, टीपीजी ग्रोथ के दो पॉइंट इक्यानवे करोड़ शेयर, क्यूआरजी इंटरप्राइजेज के साठ पॉइंट पचास लाख शेयर, राजीव गोयल के एक लाख इक्विटी शेयर शामिल होंगे। राजेश कुमार गुप्ता द्वारा दो लाख शेयर बेचे जा सकते हैं। दोस्तों लॉट साइज की बात करें तो करीब इक्यावन शेयर्स का लॉट साइज हो सकता है, जो कि दोस्तों हर एक इन्वेस्टर को एक साइज तो खरीदना ही पड़ेगा। जिस हिसाब से उनका जो कुल इन्वेस्टमेंट हो जाएगा वो चौदह हज़ार आठ सौ बानवे रुपीज़ का हो जाएगा। दोस्तों दोस्तों इस आईपीओ में करीब पचास परसेंट हिस्सा क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स के हाथ में है, वहीं दोस्तों पंद्रह परसेंट हिस्सा नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स के हाथ में और दोस्तों शेष पैंतीस परसेंट हिस्सा रिटेल इन्वेस्टर्स के हाथ में रहेगा, जो कि रिजर्व है। दोस्तों योग्य कर्मचारियों के प्रति इक्विटी शेयर पर सत्ताईस रुपये की छूट मिलेगी। दोस्तों बात करें आईपीओ के अलॉटमेंट की, तो आईपीओ का अलॉटमेंट चार मई को होने की उम्मीद हो रखी है दोस्तों। वहीं दोस्तों जो पैसा रिफंड हो जाएगा वो करीब पाँच मई तक हो जाएगा। दोस्तों नौ मई दो हज़ार बाईस में ये जो शेयर है वो कंपनी लिस्ट हो जाएगी बीएसई और एनएसई में। कैंपस एक्टिविया इशू के book running lead manager BofA securities India limited है, जीएम फाइनेंशियल, सीएलएस इंडिया और कोटक महिंद्रा कैपिटल कंपनी है। दोस्तों ये सब इस कंपनी के लीड मैनेजिंग डायरेक्टर है। लिस्ट होने के बाद कंपनी का मुकाबला Bata India, Relaxo footwears, Khadim India, Liberty shoes, Metro brands and Mirza international जैसी कंपनियों से होगा। दोस्तों इस कंपनी का आईपीओ ये टोटल न्यूज़ आपको मैंने बता दी है, प्राइस बैंड भी आपको मैंने बता दिया। टोटल जो इन्वेस्टमेंट होगी चौदह हज़ार आठ सौ बानवे रुपीज़ की होने वाली है। दोस्तों यह आईपीओ काफ़ी अच्छा हो सकता है ऐसा मानना किया जा रहा है, लेकिन दोस्तों अगर आप इस आईपीओ में इन्वेस्ट करना चाहते हो तो पहले खुद भी अपने आप से सोच लेना, क्योंकि दोस्तों पैसा आपका लगना है, आपका खर्च होना है, इसलिए पहले आप इन्वेस्ट करने से पहले खुद से अपने आप को डिसाइड कर लेना। दोस्तों ये टोटल न्यूज़ आपको मैंने बता दी है। अगर आपकी न्यूज़ अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना।